अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज हम semicolon का जो है punctuation में यूज़ देखते हैं। बड़ा एक इंपॉर्टेंट सिंबल है और दो इसके यूजेज़ हैं, इंपॉर्टेंट यूजेज़ जो हैं। सबसे पहले अगर हमने ज्वाइन करना है इंडिपेंडेंट क्लॉजेज़ को तो semicolon हम यूज़ करते हैं। semicolon का जो सिंबल है इसके ऊपर एक फुल स्टॉप और नीचे कॉमा आता है। अगर आप देख रहे हैं ऊपर टॉप पे ये मैंने दिया हुआ है। अच्छा, semicolon कब हम यूज़ करते हैं? जब हमने इंडिपेंडेंट क्लॉजेज़ को यूज़ करना है और वो इंडिपेंडेंट क्लॉजेज़ जो हैं उनको आपस में कोई क्लोज रिलेशन भी पाया जाता हो, like she finished her work then she went for a walk. अब इसके अंदर जो है अगर आप देखते हैं तो अगला जो क्लॉज है वो है तो इंडिपेंडेंट, लेकिन वो पिछले के साथ जो है उसकी एक्सप्लेनेशन कर रहा है, तो इनका आपस में अगर कोई क्लोज रिलेशन आया आपस में जिनके साथ जो है कनेक्टेडनेस है, तो तब उसके लिए हम जो है semicolon यूज़ करेंगे। फिर इसके बाद जो है क्लैरिफाइंग कम्प्लेक्स लिस्ट्स। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि हम लोग किसी चीज़ को सेंटेंस में किसी चीज़ की लिस्ट जो है प्रोवाइड कर रहे हैं जिनके अंदर पहले से जो आइटम्स हैं वो कॉमा की मदद से सेपरेट है, तो उसके अंदर हम जो है कन्फ्यूजन से बचने के लिए फिर अगेन या रिपीटेडली कॉमा यूज़ नहीं करते, दरमियान में हम semicolon भी यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप देखते हैं नीचे एग्जांपल मैंने ग्रीन से जो हाईलाइट किया है, for lunch he ordered a salad with balsamic vinaigrette. अच्छा, यहाँ पे देखें फॉर लंच जो है फ्रेज़ है, पहले क्लॉज और फ्रेज़ को जो है हमने कॉमा की मदद से सेपरेट किया और उसके बाद जो है नेक्स्ट जो आइटम थी उसको मैंने जो है semicolon से जो है सेपरेट किया। इसका मतलब है कि यहाँ पे थोड़ी सी कन्फ्यूजन जो है वो क्लियर हो जाती है। और सैंडविच की जो फर्दर एक्सप्लेनेशन है, सैंडविच जो है turkey and avocado on the whole wheat, और फिर सैंडविच के बाद जो है कॉमा लगा के जो है नेक्स्ट आइटम्स को जो है हमने सेपरेट किया और फिर उसके बाद जो है semicolon दोबारा यूज़ किया and a bowl of tomato soup. तो एक तरह से ये भी जो है जो एक डिफरेंट ग्रुप्स हैं उनको जो है रिप्रेजेंट कर रहा है, जो कि हैं तो एक ही आइटम के अंदर लेकिन या एक ही ऑर्डर के अंदर, लेकिन जो है उनके अंदर फर्दर जो है इसलिए semicolon दिया जा रहा है कि वो तमाम के तमाम एक ही डिश के अंदर नहीं है, वो डिशेज़ को सेपरेट कर रहा है। तो इस तरह से अगर आपने देखना है कि हमने एक ही सेंटेंस के अंदर या एक ही ग्रुप के अंदर से फर्दर ग्रुपिंग करनी है तो हम उसके लिए semicolon जो है उसको यूज़ कर लेते हैं।